नमस्कार साथियों, न्यूज़ क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं। अमेरिकी चमक धमक के बीच की गई यात्रा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अमेरिका के साथ एक ऐसा करार किया है नेचुरल गैस से जुड़ा हुआ, जिसकी पहली खेप 2030 में पहुंचेगी। करार यह है कि भारत की पेट्रोनेट कंपनी ने डॉलर ढाई बिलियन इन्वेस्ट करने का फैसला लिया है अमेरिकी gas production company tellurian Inc के साथ। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं वरिष्ठ आर्थिक पत्रकार परंजॉय। तो परंजॉय, इसके पहले इस इस पूरे करार के जो पहले भारी भरकम शब्द हैं, Tellurian Inc, liquefied natural gas, Petronet, ये पूरा करार, इसको आसानी से आप बताएं कि क्या है।
पेट्रोनेट एलएनजी, एलएनजी क्या है? लिक्विफाइड नेचुरल गैस, यानी कि द्रवित प्राकृतिक गैस। ये कंपनी एक एक तरह से अजीब सा कंपनी है, पूरा सरकारी भी नहीं है, निजी भी नहीं है, क्योंकि चार सरकारी कंपनी जैसे गेल, जिसका नाम था gas authority of India limited एक समय, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन, ओएनजीसी यानी कि oil and natural gas corporation और भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन, ये चार सरकारी संस्थाएं, सरकारी कंपनी ने साढ़े बारह फीसदी शेयर है ये कंपनी एलएनजी पेट्रोनेट में।
हम्म
इसका मतलब पचास है, इक्यानवे नहीं पचास है, बाकी पचास तो एक तरह से एक अजीब सा कंपनी है।
हम्म
मगर भारत सरकार का जो पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय का जो सचिव है, ये कंपनी का चेयरमैन।
हम्म हम्म
तो ये कंपनी ने, ये अमेरिकी कंपनी जिसका नाम है टेलूरियन, इसके साथ इनका एक प्रोजेक्ट है, एक कार्य, एक उसका नाम है ड्रिफ्टवुड प्रोजेक्ट।
हम्म हम्म
ये लुइजियाना राज्य में है। वहां पे एक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जिस समय अमेरिकी राष्ट्रपति donald trump से मिला, उसी समय में पेट्रोनेट एलएनजी ये टेलूरियन इनकॉर्पोरेटेड के साथ एक समझौता में एमओयू है सिर्फ, और ये काफी विवादित है।
हम्म हम्म
और ये कह रहा है कि भारतीय कंपनी अमेरिकी कंपनी में ढाई बिलियन यानी कि ढाई अरब अमेरिकी डॉलर निवेश करेंगे।
हम्म
और ऐसा भी है, एक समझौता होगा कि 40 साल भारतवर्ष आयात करेंगे ये अमेरिकी कंपनी से ये एलएनजी या द्रवित प्राकृतिक गैस।
हम्म हम्म हम्म
विवादित क्यों है? क्योंकि इसी कंपनी का बोर्ड ने छह महीना पहले कहा कि ऐसा समझौता में मत जाइए, बहुत कारण है, खतरा बहुत है, क्योंकि गैस ऐसा चीज है, एलएनजी आज बढ़ रहे हैं, कल गिर सकते हैं, हमें मालूम नहीं है कि आने वाले एक महीना में, दो महीना में क्या होने वाला है, चालीस साल तो और।
हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म
फिर भी भारतवर्ष जैसे देश है, हम विदेश से हमारे ऊर्जा सुरक्षा के लिए हमें आयात करना पड़ रहा है।
हम्म।
कच्चे तेल हम आयात कर रहे हैं, LNG हम इंपोर्ट कर रहे हैं, हमको वैसे कोयला भी कर रहे हैं, हम अलग अलग तरह से ऊर्जा के लिए हम ऊर्जा सुरक्षा के लिए हम आयात कर रहे हैं। जैसे एक उदाहरण देता हूँ, हमारे देश में अस्सी फीसदी भी से भी ज़्यादा जो कच्चे तेल हम लोग एक साल में हम उपभोग करते हैं, इसका अस्सी साल से भी ज़्यादा हम विदेश से आते हैं।
हम्म। हम्म।
तो एक तरह से हमें आयात करना ज़रूरी है। फिर भी कैसे वो समझौता का बारीकी से देखना पड़ेगा, किसका फायदा होगा, भारतवर्ष का फायदा होगा, भारतीय कंपनी का फायदा होगा या अमेरिकी कंपनी का।
हम्म हम्म। हम्म।
और इससे पहले भी पेट्रोनेट LNG नया नहीं है, ये फ्रांस के साथ, कतार के साथ, ऑस्ट्रेलिया के साथ, रूस के साथ, आज नहीं, जिस समय congress सरकार थी, अलग अलग तरह से समझौता हमारे पास है।
हम्म। हम्म।
और ये पहला बार नरेंद्र मोदी सरकार 2014 में आया, उसके बाद इस तरह से इतना बड़ा एक समझौता ये कंपनी के साथ हो रहे हैं।
ये पेट्रोनेट जो कंपनी है उसकी वित्तीय स्थिति कैसी है? जब उसे डॉलर ढाई बिलियन का इन्वेस्टमेंट करना है तो उसकी इस समय की वित्तीय स्थिति कैसी है? क्या वो कर पाएगी इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट?
देखिए, वो अपने आप कर नहीं पाएगा, उसको आपको ऋण लेना पड़ेगा, लोन लेना पड़ेगा, ये कर्ज लेने के बाद ही निवेश कर पाएगा।
हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म
ये तो साफ है। आप पेट्रोनेट का अगर बारीकी से बैलेंस शीट अगर आप बारीकी से देखेंगे, इसके पास इतना इतना संसाधन है नहीं।
हम्म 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 हम्म।
तो अगर उनको निवेश करना है, उसको तो कुछ पैसा लोन लेना, ये तो बड़े बड़े कंपनी करते हैं।
बताया जा रहा है कि कैश और उनका रिजर्व मिलाकर अभी तक केवल पचासी पचासी सौ करोड़ ही है बस उनके पास, और डॉलर ढाई बिलियन का उन्हें इन्वेस्टमेंट करना है।
तो देखिए, मेरा लग रहा है ये पूरा समझौता में, में राजनीति आ गया
हम्म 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 ये राजनीति क्या है, किस तरह से?
कि मोदी जी ट्रंप जी से मिले हैं ह्यूस्टन में।
हम्म हम्म
आप सिर्फ ठीक है हाउडी मोदी बहुत कुछ आप कह रहे हैं, मगर साथ साथ आपको कुछ दिखाना पड़ेगा, वो हमने कुछ आर्थिक समझौता भी।
हम्म हम्म बिल्कुल।
और देखिए, ट्रंप तो अमेरिका का लोगों के लिए नौकरी चाहते हैं, तो ये तो आश्चर्य होने का कारण नहीं है।
हम्म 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 हम्म
मगर हमारे देश के पैसा अमेरिका जाएगा, निवेश होगा और एक तरह से 40 साल का समझौता होगा एक कंपनी के साथ जो छह महीने पहले यही कंपनी का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को कहा कि बस इतने मत जाओ।
हम्म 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 बोर्ड ने, हाँ। हम्म हम्म।
मैं नहीं कह रहा हूँ, ये अभी बहुत सारे अखबार में छप गया, वेबसाइट में छा गया, press trust of India PTI का पूरा रिपोर्ट।
hmm.
तो एक तरह से मेरा लग रहा है सरकार ने कुछ दबाव दिया ये कंपनी के ऊपर, और समय बताएंगे, बारीकी से देखना पड़ेगा कि किस तरह से किस तरह से समझा होगा, किसका रेट का क्या होगा, कब होगा, नहीं होगा।
हम्म। कहा जा रहा है कि इसका रेट बहुत कम है दूसरे देशों की अपेक्षा।
देखिए, हमें मालूम नहीं है इस वक्त, तो अभी कहना मुश्किल है कि इसका रेट क्या होगा।
हम्म। हम्म हम्म।
और असली बात है जो विशेषज्ञ है उनको कहना पड़ेगा कि ये जो डील अभी तक तो सिर्फ एमओयू है, यानी कि memorandum of understanding, जो एकदम पक्का जब समझौता है या जो ठेका, जो एग्रीमेंट होगा, उसके बाद ही हमें पता चलेगा ये किसका फ़ायदा होगा।
हम्म हम्म। understanding है।
ये ये हमारे देश के लिए फ़ायदा होगा, ये पेट्रोनेट एलएनजी के लिए फ़ायदा होगा, ये अमेरिकी कंपनी जो जो टेलुरियम टेलुरियन इनकॉर्पोरेटेड का जो ड्रिफ्टवुड का जो जो प्रोजेक्ट है उसको ज़्यादा फ़ायदा होगा।
हम्म।
ये सिर्फ समय बताएंगे। इस वक्त हमें तो लगा कि ये समझौते के पीछे अर्थनीति से ज़्यादा राजनीति।
हम्म हम्म। हम्म। राजनीति है। लेकिन कहने वाले तो ये भी कह सकते हैं कि भाई हम लिक्विफाइड नेचुरल गैस ले रहे हैं जिससे कार्बन एमिशन कम होता है और ऐसी व्यवस्था करते हैं, क्लाइमेट चेंज पे सारी बातें चल रही हैं, हमारे लाभदायक हो सकता है।
देखिए, अलग विषय है।
हम्म।
बात यह नहीं है कि हमें एलएनजी आयात करने का ज़रूरत है कि नहीं। मैं पहले ही बताया कि हमारे देश की ऊर्जा सुरक्षा के लिए हमें विदेश से आयात करना कर रहे हैं हम लोग।
हम्म। हम्म हम्म।
बात और कुछ है, क्या ठेका होगा, क्या समझौता होगा, किस दाम में होगा, किस रेट में होगा और कितने साल के लिए, चालीस साल क्यों, और इसका फायदा किसको मिलेगा, हमारे देश का कंपनी पेट्रोनेट एलएनजी या अमेरिकी कंपनी।
अच्छा। हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल।
ये सिर्फ समय बताएंगे। बस इस समय हमें लग रहा है कि इसके पीछे आप राजनीति तो बहुत ही है, तो दिखाने के लिए भी बहुत कुछ आ, सरकार कुछ दिखाने चाह रहे हैं कि देखिए हम सिर्फ ह्यूस्टन में पचास हज़ार लोग के सामने हाउडी मोदी में ये भी नहीं कि हमने कुछ आर्थिक विषय के ऊपर, आर्थिक मामलों के पीछे कारोबार हमारा एक समझौता भी हो एक अमेरिकी कंपनी के साथ। ट्रंप तो जरूर खुश होंगे क्योंकि अगर भारत सरकार अमेरिका में निवेश करते हैं तो उनके लिए अच्छा है, उन वहाँ देश में नौकरी लोगों का मिलेगा, मगर हमारे देश में क्या फ़ायदा होगा कि नहीं और खतरा क्या है, ये हमें बारीकी से देखना पड़ेगा और समय बताएंगे।
हम्म हम्म। शुक्रिया इस विषय पर हमसे बातचीत करने के लिए। परंजॉय का कहना है कि इसमें अर्थनीति से ज़्यादा राजनीति है, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।